नमस्कार दोस्तों योगा गुरु देवा की चैनल में आप शभी का स्पागत आपके लिए बहुत बहुत सारी सुब कामना हैं दोस्तों मैं आज एक नया विडियो मेरी यूटुब चैनल योगा वी देवा की मात्म से आपके पास ले पर आया हैं इस आशन का नाम है देवदत परनाशन इसको अंग्रेज में बोलते हैं फालिंग एंजल पोर्थ यह बहुत ही जोखी महरा आशन में एक माना जाता है इस आशन करने से आद्मियों का हड़ियां मानस्पेशियां ब्याकबोन बहुत होता है शरीर चूष तंद्रूष निरोग रहता है शरीर का पंक्रियाज आक्टिव रहता है इस आशन को कैसे आप स्वही तरीके से कर पाएंगे इसका मैं स्वही तरीका करके दिखाऊंगा आप देखिए मैं कैसे करता हूँ इस आसन करने से पहले थोड़ा आप अपनी दोनों हाथों का एक्सरसाइज करना होगा दोनों हाथों का मजबूत करना होगा देखिए कैसे मैं हाथों का एक्सरसाइज करता हूँ आप पजबासन में बैटीए देखिए मैं किसे पजबासन में बैठा हूँ अपनी जोनों जंगा का पास ही दोनों हातों को रखिए इस पोजिशन में लाइए और उपर उठी, ए, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस, यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सोतरा, अठरा, उन्निस, बिस फिर दोनों उंगले के सारे, दोनों हातों के उंगले के सारू परुठिये, विस सेकेंडर, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस, यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठरा, उन्निस, बिस फिर दोनों हातों के से उल्टा रखिये, और हातों की सहारे, उपर उठिये, विस सेकेंडर, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठरा, उन्निस, बिस दोस्तों, हात की मजबूत के लिए मैं आपको तीन एक्सरसाइज करके दिखाया, ये करने से आप देखेंगे कि आपका दोनों हात काफी मजबूत हो जाएगा, फिर आप फॉलिंग एंजल पोज जैसे खतरनाक आशन को आप आशानी से कर पाएंगे, फिर मैं दिखाता हूँ आपको फॉलिंग एंजल पोज केशे करते हैं, आप अपनी बाएंपेर के उपर पने बाएंपेर के उपर इस पोजिशन में लाईे, फिर दोनों हातों को इस पोजिशन में लाईे, फिर आईश्था आईश्था थ resonates थुरा बड़े को जुकाईये, फिर आइश्टा आइश्टा आपनी माथे को मिट्टी में लगा करें यह रहा दोस्तों फॉलिंग आंजल पोल इस पोजिशन में आप 20 सेकंड रहे हैं एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा फंदरा तोला शत्रा अठरा उनिस वीश फिर आइश्टा आइश्टा बापोश पोजिशन में आजाए है दोस्तों यह रहा हलिंग एंजल पोज दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लागा लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए मेरा वीडियो देखने कले बहुत बहुत हन्यवाद नमस्कार